बहुत सारे लोग मुझे Instagram पे डीएम भी करते हैं एंड काफी सारे लोग कमेंट करते हैं कि सर क्या विदाउट GST Ecommerce का बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं Amazon flipkart पे। अगर मैं टेक्निकली बताऊं so answer is yes, but यहाँ पे काफी सारी लिमिटेशन भी आता है कि सारी प्रोडक्ट के अंदर आप नहीं कर सकते हो, पर्टिकुलर जो कुछ एग्जेम्प्टेड कैटेगरी होती है उसी के अंदर आप कर सकते हो। तो क्या होता है, कैसे होता है, अगर आप GST नंबर लेके बिजनेस करते हैं तो कितना बेनिफिट हमको हो सकता है, सारा डिटेल के अंदर डिस्कस करते हैं आज के इस वीडियो के अंदर। सो मेरा नाम Sanjay Solanki है, मैं एक Ecommerce सेलर हूँ। Let's begin in the video. आज के दिन बात करें तो काफी सारे जो कस्टमर होते हैं वो ऑनलाइन ही शॉपिंग करते हैं। अब ऑनलाइन शॉपिंग की वजह से क्या हो गया, जो बिजनेस होते हैं उसको भी डिजिटल बनना पड़ रहा है, उसको भी ऑनलाइन प्रोडक्ट की सेल करनी पड़ रही है, राइट। तो यहाँ पे क्वेरी आती है कि सर हमारे पास GST नंबर तो नहीं है, हमारा छोटा मोटा बिजनेस है या तो बिजनेस हम स्टार्ट करना चाहते हैं, हमारे पास GST नंबर तो नहीं है, तो क्या हम ऑनलाइन बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं? पर्टिकुलरली बात करें मार्केट प्लेसेस के बारे में, Amazon या तो flipkart के ऊपर हम बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। सो यहाँ पर टेक्निकली मैं बताना चाहूँ सो आंसर is yes कि विदाउट GST आप बिजनेस स्टार्ट कर सकते हो, बट यहाँ पे आप कौन सी प्रोडक्ट सेल कर सकते हो तो GST के अंदर एग्जेम्प्टेड होती है। अब बात करते हैं कि एग्जेम्प्टेड के अंदर कौन सी कौन सी प्रोडक्ट आती है। सो अलग अलग टाइप की कॉम्पिटिटिव एग्जाम जो होती है, अलग अलग बुक्स होगी, इस टाइप की प्रोडक्ट यहाँ पे मतलब ज्यादातर एग्जेम्प्टेड कैटेगरी के अंदर आती है। इसके अलावा बात करें तो न्यूज़पेपर हो गया, कुछ जनरल्स होगी, इसके अलावा काइट्स हो गया, कुछ फूड प्रोडक्ट हो गया, कुछ सीड्स आते हैं जो अलग पेड़ पौधे उगाने के लिए कुछ सीड्स आते हैं। तो इस टाइप की जो प्रोडक्ट होगी, कोई फ्रेश फ्रूट्स एंड वेजिटेबल हो गया, कोई मीट प्रोडक्ट थोड़ी बहुत कुछ होगी, तो इस टाइप की जो प्रोडक्ट होती है वो किसके अंदर आती है, एग्जेम्प्टेड कैटेगरी के अंदर आती है। तो इस टाइप की प्रोडक्ट हम ऑनलाइन सेल कर सकते हैं। लाइक दूसरी जो अपने मर्जी के हिसाब से प्रोडक्ट हम यहाँ पे सेल नहीं कर सकते, उसका पूरा जो लिस्ट होता है Amazon पे कौन सी कौन सी प्रोडक्ट आप विदाउट GST सेल कर सकते हो, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा, तो वहां पे जाकर आप चेक कर सकते हो। इसी के साथ आप मेरी Telegram चैनल भी ज्वाइन कर सकते हो, तो वहां पे आपको Ecommerce के नए नए अपडेट मिलते रहेंगे। सो यहाँ पे आपको क्लियरिटी होगी कि विदाउट GST हम बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं एंड कौन सी कौन सी प्रोडक्ट या तो कौन सी कौन सी कैटेगरी के अंदर हम बिजनेस स्टार्ट कर सकते हैं। सो यहाँ पे अपने कुछ इंपॉर्टेंट चीज के बारे में डिस्कस करते हैं कि हर कोई जो सेलर होता है उसका अपना एक क्राइटेरिया होता है। जैसे कि मेरा क्राइटेरिया होता है उसके अंदर जो प्रोडक्ट फिट होता है उसी प्रोडक्ट को मैं लॉन्च करता हूँ। इसी तरह सपोज मतलब आपका भी कोई क्राइटेरिया है पर इसके अंदर कोई प्रोडक्ट फिट होता है तो उसको मैं लॉन्च कर सकता हूँ। तो इसके अंदर क्या होगा, आपके पास बहुत ही लिमिटेड ऑप्शन हो जाएगा, क्योंकि एग्जाम्पल जो कैटेगरी होगी उसके अंदर काफी सारी प्रोडक्ट ऐसी होगी जिसके अंदर आपका क्राइटेरिया फिट नहीं बैठता, तो प्रोडक्ट आप लॉन्च नहीं करोगे। एंड जो प्रोडक्ट के अंदर आपका क्राइटेरिया फिट बैठ रहा है उसको आप लॉन्च नहीं कर सकते। क्यों? क्योंकि आपके पास GST नंबर नहीं है, राइट। तो यहाँ पे क्या होता है, आपके पास बहुत ही लिमिटेड सोर्स बचेगी आपके बिजनेस को ग्रो करवाने के लिए। तो जो आपके जो प्रोडक्ट आप लॉन्च कर रहे हो, सो एग्जाम्पल कैटेगरी है, मे बी पॉसिबल आपने जो प्रोडक्ट लॉन्च किया उसकी इतनी ज्यादा डिमांड नहीं है, उसके इतना ज्यादा सेल्स नहीं है, तो आपको क्या दूसरी प्रोडक्ट सेल करने का प्लानिंग तो कर रहे हो पर आपके पास GST नंबर नहीं है। सो मेरे हिसाब से यहाँ पे मैं सजेस्ट करना चाहूंगा कि आप GST नंबर लेके बिजनेस करोगे वो आपके लिए ज्यादा बेटर रहेगा, क्योंकि इन फ्यूचर आप बिजनेस को ज्यादा स्पीड से ग्रो करवा सकते हो। एक बार आपको पूरा Ecommerce समझ आ गया, क्योंकि यहाँ पे Ecommerce किसकी गेम है मेन कि नंबर ऑफ प्रोडक्ट की, कि आप जितनी नंबर ऑफ प्रोडक्ट ज्यादा लाते हो इतना आपके लिए अच्छा रहता है। लाइक सिर्फ ऐसा भी नहीं है एक नंबर ऑफ प्रोडक्ट, आपने कोई प्रोडक्ट लॉन्च किया वो अच्छी चल रही है तो उसको कंटिन्यू करेंगे, जो अच्छी नहीं चल रही उसको डिसकंटिन्यू करते जाएंगे, नई कोई प्रोडक्ट ऐड करेंगे, अच्छी चल रही है उसको कंटिन्यू करेंगे, जो अच्छी नहीं चल रही उसको डिसकंटिन्यू करेंगे।
तो इसी तरह हम ट्रायल एंड एरर करते रहेंगे तो ओवर द टाइम एक, एक साल, दो साल, तीन साल के बाद अपने पास काफी सारी प्रोडक्ट होगी जिसका सेल्स क्या अच्छा आ रहा है, क्योंकि अच्छी प्रोडक्ट जो चल रही थी उसी को हमने कंटिन्यू किया था जिसके अंदर बहुत ही ज्यादा रिटर्न था, या तो कस्टमर को पसंद नहीं आ रही थी, या तो, या तो किसी का ट्रेंड चला गया, जो प्रोडक्ट का ट्रेंड चला गया उसको हमने क्या बंद कर दिया। तो ये चीज़ क्या हमारे पास ओवर द टाइम क्या अच्छा खासा प्रोडक्ट का पोर्टफोलियो बनेगा। हम अगर हमारे पास लाइक प्रोडक्ट नई नई लॉन्च करने का ऑप्शन होगा तब हमारे पास नया पोर्टफोलियो बनेगा। अगर हमारे पास लिमिटेड ऑप्शन रहेगा, राइट, तो हम इतने ज्यादा प्रोडक्ट लॉन्च ही नहीं कर पाएंगे। सो विदाउट GST स्टार्ट करने का सबसे बड़ा डिसएडवांटेज है। इसके अलावा भी और एक डिसएडवांटेज के बारे में बात करें तो वो है यहाँ पे चार्जेस, कि आपको Amazon यहाँ पे चार्जेस काफी सारा लगाता है, कमीशन हो गया, रेफरल फीस हो गया, डिलीवरी चार्जेस हो गया, वो सब पे क्या होता है एटीन परसेंट GST लगता है, राइट। ये सारे चार्जेस पे क्या लगता है आपको एटीन परसेंट GST लगता है। इसके अलावा भी आप Amazon पे एड्स रन कराओगे तो एड्स पर भी आपको एटीन परसेंट GST लगेगा। अगर आपके पास GST नंबर नहीं है तो इसमें से कुछ भी आप क्लेम नहीं कर पाओगे। सपोज मान लो कोई भी जो नया पर्सन होता है तो जिसका थोड़ा बहुत अच्छा खासा सेल्स होता है उसका महीने का कितना सेल्स होता है, सपोज मान लो फाइव लाख रुपीस का सेल्स होता है। अब फाइव लाख रुपीस के अंदर क्या होता है, अप्रोक्सीमेटली डेढ़ से दो लाख रुपीस क्या होता है Amazon के चार्जेस होते हैं। डेढ़ लाख मतलब थर्टी परसेंट गिन ले आपने तो डेढ़ लाख रुपीस क्या होता है Amazon का चार्जेस होता है, प्लस उसने कुछ एड रन करवाया होगा तो डेढ़ से दो लाख समथिंग क्या होता है Amazon के यहाँ पे चार्जेस रहता है। अपने मिनिमम पकड़ के चलते अपने कितना सी पकड़ लिया डेढ़ लाख रुपीस, यहाँ पे आपको क्या लगता है फाइव लाख रुपीस के सेल्स पे डेढ़ लाख रुपीस आप क्या करते हो Amazon को पे करते हो अलग अलग चार्जेस के दो रुपए। अब ये सब पे क्या आपको लगेगा एटीन परसेंट GST लगेगा। अब एटीन परसेंट के हिसाब से आप कैलकुलेट करोगे तो यहाँ पे होता है ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। क्या हो रहा है ट्वेंटी सेवन थाउजेंड। अगर आपके पास GST नंबर नहीं है तो ये जो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड हो रहा है उसमें से आप एक भी रुपीस क्लेम नहीं कर पाओगे। ये सारा का सारा कहाँ पे चला जाएगा, गवर्नमेंट के पास चला जाएगा। अगर आपके पास GST नंबर है तो ये जो ट्वेंटी सेवन थाउजेंड जो आपको चार्जेस लगा उस पर जो GST लगा है उसको आप क्लेम कर पाते हैं। तो डायरेक्टली यहाँ पे देखने जाओ तो ये क्या हो गया ट्वेंटी सेवन थाउजेंड आपका डायरेक्टली प्रॉफिट हो गया। क्यों, वरना वो चले जाने वाला था, पर आपके पास GST नंबर है तो उसको आप क्लेम कर पाओगे। बट यहाँ पे काफी सारे लोग डरते हैं कि सर हमें फिर GST फाइल करना पड़ेगा, ये करना पड़ेगा, वो करना पड़ेगा, गवर्नमेंट को सब सबमिट करना पड़ेगा। दोस्तों इससे टेंशन मत लो, क्योंकि ये हमारा काम नहीं है। ये कौन करता है, सीए करता है। आपको अच्छे सीए से कॉन्टेक्ट करो, मंथली फाइल करना होता है, क्वार्टरली फाइल करना होता है, जो भी फाइल करना होता है वो क्या सारा सीए देखता है। मेरे खुद के पास क्या तीन GST नंबर है, मेरा जो Ecommerce का बिजनेस है उसी के लिए मेरे पास तीन GST नंबर है, मेरा जो दूसरा भी कंपनी है उसके अंदर भी मेरे पास GST नंबर है। तो GST का कौन देखता है, जो अकाउंटेंट होता है या तो जो सीए होता है वो इसका देखते हैं। तो हमें इतना टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। हमें मेन क्या करना है, बिजनेस पे फोकस करना है, बिजनेस को कैसे हमें ग्रो करवाना है। तो उसलिए मैं आपको एक ही चीज सजेस्ट करूंगा कि GST नंबर ले लीजिए। अगर आप सीरियसली Ecommerce का बिजनेस करना चाहते हो तो GST नंबर ले लीजिए। इन फ्यूचर आपको काफी सारे बेनिफिट मिलेगा। जितनी प्रोडक्ट्स आओ इतनी प्रोडक्ट आप यहाँ पर लॉन्च कर सकते हो, प्लस जो यहाँ पे एक्स्ट्रा जो चार्जेस लगता है, जो GST लगता है जो चार्जेस पे, वो सबको भी आप क्लेम कर पाओगे। तो आज के इस वीडियो में इतना इन्फॉर्मेशन था। इसके अलावा भी आपको कुछ भी क्वेश्चन क्वेरी है तो मुझे कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर से बताएं। मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।